A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya Times और मैं हूं आपके साथ स्वाति। Madhya Pradesh में विधानसभा निर्वाचन के लिए रीवा मऊगंज जिले में शत प्रतिशत नामांकन हो गए हैं। सोमवार यानी कि आज नामांकन भरने का अंतिम दिन है। वहीं रीवा विधानसभा से भाजपा के राजेंद्र शुक्ल व कांग्रेस के राजेंद्र शर्मा, सेमरिया से भाजपा के केपी त्रिपाठी व कांग्रेस के अभय मिश्रा, गुढ़ से भाजपा के नागेंद्र सिंह व कांग्रेस के कपिध्वज सिंह, सिरमौर से भाजपा के दिव्यराज सिंह व कांग्रेस के राम गरीब कोल पहले ही नामांकन कर चुके हैं। इसी तरह मनगवा में भाजपा से नरेंद्र प्रजापति व कांग्रेस से बबीता साकेत, त्योंथर भाजपा से सिद्धार्थ तिवारी राज व कांग्रेस से रमाशंकर पटेल, मऊगंज भाजपा से प्रदीप पटेल व कांग्रेस से सुखेंद्र सिंह बन्ना और देवतालाब भाजपा से गिरीश गौतम व कांग्रेस से पद्मेश गौतम पर्चा दाखिल कर चुके हैं। इसी तरह रीवा, सेमरिया, गुढ़, सिरमौर, मनगवा, त्योंथर, मऊगंज व देवतालाब में बसपा, आप और समाजवादी पार्टी ने अपने अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं। पुराने कलेक्ट्रेट भवन के कक्ष क्रमांक एक में विधानसभा क्षेत्र सिरमौर, कक्ष क्रमांक दो में विधानसभा क्षेत्र सेमरिया, कक्ष क्रमांक तीन में विधानसभा क्षेत्र त्योंथर, कक्ष क्रमांक पंद्रह में विधानसभा क्षेत्र गुढ़, कक्ष क्रमांक तेईस में विधानसभा क्षेत्र मनगवा और कक्ष क्रमांक 26 में विधानसभा क्षेत्र रीवा के नामांकन रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा लिए जा रहे हैं। विधानसभा क्षेत्र इकहत्तर मऊगंज और बहत्तर देवतालाब के नामांकन पत्र कलेक्ट्रेट कार्यालय मऊगंज में दाखिल किए जा रहे हैं। मऊगंज कलेक्ट्रेट भवन के कक्ष क्रमांक तीन में विधानसभा क्षेत्र देवतालाब तथा कक्ष क्रमांक सात में विधानसभा क्षेत्र मऊगंज के लिए नामांकन रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा लिए जा रहे हैं। नामांकन पत्र विधानसभा क्षेत्र के लिए निर्धारित किए गए रिटर्निंग ऑफिसर और सहायक रिटर्निंग ऑफिसर के समक्ष दाखिल किए जा रहे हैं। नामांकन पत्र दाखिल करते समय उम्मीदवार एवं चार अन्य व्यक्तियों को ही रिटर्निंग ऑफिसर के कक्ष में प्रवेश की अनुमति है। आपको बता दें कि नामांकन पत्र के साथ निर्धारित निक्षेप राशि, शैक्षणिक योग्यता, देनदारियों, बैंक खाते और आयोग द्वारा निर्धारित प्रारूप 26 में घोषणा पत्र उम्मीदवारों को देना आवश्यक है। निर्वाचन आयोग द्वारा निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार नामांकन पत्र 30 अक्टूबर यानी कि आज दोपहर तीन बजे तक ही दाखिल किए जा सकते हैं। नामांकन पत्रों की जांच 31 अक्टूबर को होगी। उम्मीदवार 2 नवंबर को दोपहर बाद तीन बजे तक दाखिल नामांकन पत्र वापस ले सकते हैं। रीवा कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी प्रतिभा पाल का कहना है कि नाम वापस लेने की समय सीमा समाप्त होने के बाद उम्मीदवारों की अंतिम सूची का प्रकाशन किया जाएगा। इसी दिन उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह आवंटित किए जाएंगे।
तेरह दिन चुनाव प्रचार चलेगा। इसके बाद 15 नवंबर की शाम 6 बजे से प्रचार प्रसार बंद हो जाएगा। मतदान के लिए 17 नवंबर और मतगणना के लिए 3 दिसंबर की तिथि निर्धारित की गई है। बहुत बहुत धन्यवाद।
A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.